हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे Class 9th के English के पेपर के बारे में। अर्धवार्षिक एग्जाम में आपको इसी टाइप का पेपर मिलेगा। आप जानते हैं कि आपके English में इस बार कुछ चैप्टर कम हुए हैं और ग्रामर में एक टॉपिक हटाकर एक नया टॉपिक ऐड किया गया है, तो वो किस प्रकार से हैं, कैसे टॉपिक, उन सब के बारे में बात करेंगे। आपके लिए कौन से ईमेल, लेटर राइटिंग, कौन सा पैराग्राफ, कौन सी आपके स्टोरी और कौन सी डायलॉग राइटिंग आएगी, उन सब के बारे में आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट में सारे वीडियो मिल जाएँगे। तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलें। इसके बाद में आपके साइंस का पेपर, एसएसटी, मैथ्स, इन सभी के पेपर आपको यहाँ पे मिल जाएँगे, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी आसानी से कर पाएँगे, ठीक है ना। ये टोटल जो आपके English का पेपर होगा ये होगा 70 मार्क्स का। सारे पेपर आपके 70 मार्क्स के ही होंगे, ठीक है ना। समय रहेगा आपका सवा तीन घंटे, ठीक है। इसमें आपको पेपर का सोल्यूशन करना। अब किस प्रकार से पेपर आएगा उसको देखिएगा। इससे पहले एक पेपर और अपलोड किया जा चुका है, आपको हूबहू क्वेश्चन देखने को मिल जाएँगे, ठीक है ना। चलिए देखिएगा, सेक्शन ए रहेगा। सेक्शन ए के अंदर आपको क्या मिलेगा? सेक्शन ए में आपको अनसीन पैसेज मिलेंगे। अनसीन, अनसीन का मतलब होता है ऐसे पैसेज जो अपनी बुक से नहीं होते हैं। मतलब ये पैसेज ऐसे होते हैं जो कहीं हो सकता है आपने पढ़े हों लेकिन आपकी बुक में नहीं होंगे, उनको अनसीन पैसेज कहते हैं। ये पैसेज हूबहू एग्जाम में रिपीट होते हैं, तो इनको अच्छे से देखिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। A man who sold plants always gave special instruction. एक आदमी, हु, हु यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन है जो इस साल आपके नया एक टॉपिक ऐड किया गया है English ग्रामर में, ठीक है ना। तो एक व्यक्ति जो क्या सोल्ड बेचता था प्लांट्स पौधे, ऑलवेज गेव स्पेशल इंस्ट्रक्शन, हमेशा विशेष इंस्ट्रक्शन देता था। When he sold a young tree और श्रब, जब वो कोई झाड़ी और पौधा बेचता, पेड़ बेचता, तो हमेशा कुछ न कुछ विशेष बातें बताता था। He would hand each customer a small bottle of liquid, वो हर कस्टमर को एक लिक्विड की छोटी सी बॉटल देता और क्या कहता, यू मस्ट टेक दिस, आपको ये लेनी ही चाहिए। He said, वो कहता, बिकॉज क्योंकि the tree will grow properly, पेड़ सही से उगेगा कब, only if you give it two drops every day before you water it. प्रत्येक दिन आप इसको पानी पिलाने से पहले इसको दो बूंद इसकी डाल देना, फिर आप पानी पिलाना, ऐसा कह के वो देता। Do not forget और the plant will die, ये करना भूलना मत, मतलब पानी डालने से पहले जो मैं बॉटल दे रहा हूँ उसमें से कुछ लिक्विड जो बूंदे हैं वो डाल देना, भूलना मत, नहीं तो पौधा क्या है मर जाएगा, ठीक है।
He always promised his customer that if they followed the instruction the plant and the plant died within six months. उन्होंने कहा अगर उन्होंने इस नियम को पालन नहीं किया, if they followed the instruction किया तो ठीक है, अगर नहीं करते हैं तो पौधा है वो क्या हो जाएगा, छः महीनों में मर जाएगा। He would give them another tree. और अगर इंस्ट्रक्शन फॉलो करते हुए अगर कोई प्लांट मर गया छः महीनों में तो उसको दूसरा पौधा दे देंगे, ठीक है। One day I said to him, एक दिन मैंने उनसे कहा, may I ask you what the magic liquid is. मैंने पूछा क्या ये जादुई पानी क्या है। It must be something very special. उसने कहा I I shall tell you, he replied. उसने कहा मैं तुम्हें बताता हूँ ये बहुत ही स्पेशल क्या, if you can keep a secret, यदि तुम इसे सीक्रेट रखो तो मैं बता देता हूँ कि इस बोतल में कैसा पानी है। It is just coloured water. उन्होंने कहा सिर्फ ये कलर वाला पानी है, कोई जादुई वाटर नहीं है। I look at him in surprise, मैंने उसको आश्चर्य से देखा। यस he said, उसने कहा हाँ बिल्कुल। It makes people water to water the plant every day, otherwise they forget. उनको क्या याद रहता है कि हाँ पौधों को है ना ये स्पेशल जो लिक्विड की बोतल दी ये पिलाना, ये देने के बाद पानी देना है, तो ये लिक्विड उनको पौधे में डालना याद रहता है, इसलिए बाद में वो पानी भी डाल देते हैं, नहीं तो पानी डालना भी भूल जाते हैं। And the trick had worked, और ये ट्रिक उनकी काम करती है। In the years he did not replace a single tree, और अब तक उसने कोई पेड़ रिप्लेस नहीं किया। मतलब उसने कहा था ना सिक्स मंथ्स के बाद अगर कोई प्लांट मर जाता है तो वो क्या करेगा, उसको एक नया पौधा दे देगा, लेकिन ऐसा आज तक नहीं हुआ। अब देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा है, how was the liquid to be used, liquid को कैसे यूज करना था। तो उसने क्या कहा था कि you give, तो लिखो यहाँ से लिखेंगे, you give it two drops every day before you water it, यहाँ से आप आंसर लिख देंगे। तो यूज ऑफ लिक्विड कैसे लिखेंगे, the liquid was used two drops every day before water the plant, ठीक है ना, ये आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, when did the man give special instruction, आदमी कब स्पेशल इंस्ट्रक्शन देता था, जब भी वो क्या प्लांट को बेचता तब। तो ये हो जाएगा a man who sold plants always give special instruction, ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। अगला देखिए, did he replace a single tree, क्या कभी उसने सिंगल ट्री को रिप्लेस किया, तो नहीं, क्यों, he did not replace a single tree, last वाली लाइन आंसर हो जाएगा।
What did man sell, आदमी क्या बेचा करता था? तो आदमी क्या बेचता था? सोल्ड प्लांट्स, ठीक है ना, या बोल दो he sold a young tree और श्रब, ये आंसर लिख दीजिए, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, फिफ्थ क्वेश्चन में पूछा गया है find the words from the passage which means, वो वर्ड ढूंढिए जिसका मतलब होता है अ पर्सन बाइंग गुड्स, एक आदमी जो सामान खरीदता है, या सर्विसेज फ्रॉम अ शॉप, या दुकान से जो सेवा लेता है, उस आदमी को हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं कस्टमर। क्या कहते हैं? कस्टमर। इस पैसेज में स्पेलिंग ये आई है, ठीक है ना, तो यहाँ पे हमको पैसेज में ये स्पेलिंग मिल जाएगी, कस्टमर, ठीक है ना। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है write opposite words for the following words from the passage, ठीक है, गिवन पैसेज। अब देखिए रिमेंबर, रिमेंबर का मतलब क्या होता है? फॉरगेट। यहाँ इस पैसेज में हमने कहीं पढ़ी थी लाइन, ये पढ़ी, ठीक है ना, मिल गई, ठीक है, यहाँ पे तो ये हो जाएगा फॉरगेट। रिमेंबर का अपोजिट क्या? फॉरगेट। बिग, बिग का क्या होता है? बिग का होता है स्मॉल। स्मॉल इसमें आया होगा कहीं ना कहीं, नहीं तो टाइनी आया होगा, ठीक है ना। टाइनी हमने पढ़ा नहीं, लेकिन स्मॉल हमने पढ़ा था, ठीक है ना। तो यहाँ पे स्मॉल ढूंढिए, ये पढ़ा स्मॉल बॉटल, ठीक है ना, स्मॉल बॉटल मिल गया अपोजिट। अगला पूछा है राइट सिनोनिम। सिनोनिम का मतलब समझिएगा, सिनोनिम यानी पर्यायवाची, मीन्स यानी सेम मीनिंग वाला, ठीक है ना। किसके? एक तो हिडन का ढूंढना है, हिडन यानी कोई चीज छिपाना, और एक अमेज का ढूंढना है। तो अमेज का आप जानते हैं, हमने अभी पढ़ा था, अमेज का क्या होता है? सरप्राइज, ठीक है ना। तो अमेज का तो लिख देंगे हम सरप्राइज, तो सरप्राइज यहाँ पे था, इसके अंदर अपने को मिल जाएगा, आदमी सरप्राइज हुआ था, ठीक है ना, और ये पढ़ा, ठीक है ना, मिल गया सरप्राइज, ठीक है। और हिडन, हिडन का क्या होता है? हिडन यानी कोई चीज़ छिपा लेना, ठीक है, तो सीक्रेट हो जाएगा ना, सीक्रेट, हिडन या सीक्रेट सेम मीनिंग वाले हो गए, ठीक है ना। ये हो गया पहला पैसेज कंप्लीट, ठीक है ना। पहले पैसेज में आपसे सात नंबर के क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। अगले में आपसे सात नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, कहने का मतलब दोनों पैसेज आपके फोर्टीन मार्क्स के होंगे, ठीक है। ये एक दो नंबर ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन ऐसे ही रहने वाला है, और सेम पैसेज आपको अपने पेपर में देखने को मिल सकता है, ध्यान रखिएगा ये, ठीक है। नाइन्थ और टेंथ में भी यही पैसेज मिलते हैं, ठीक है। देखिए क्या पूछा है, पैसेज दे रखा है, पढ़ते हैं। Forest are called the green gold of a country because they are a country's wealth. Green gold कहलाते हैं कंट्री के, क्यों? क्योंकि ये कंट्री की क्या वेल्थ, धन होता है। There are numerous advantages of having green forest. जंगल होने के बहुत सारे फायदे हैं भाई। दे गिव अस रेन, एक तो हमें पेड़ क्या देते हैं, बारिश होती है उनकी वजह से। प्रिवेंट फ्लड्स, यानी प्रिवेंट यानी बचाना, किसी चीज़ से बचाते हैं, किसी फ्लड, बाढ़ से बचाते हैं। Give us a number of valuable products, valuable यानी बहुत ही कीमती महत्वपूर्ण प्रोडक्ट देते हैं। We get timber, For building our houses, हमें लकड़ी मिलती है घर बनाने के लिए। Wood for furniture, fuel for cooking food. Beside this, इनके अलावा भी we get many other useful products from them, उनसे अलावा भी बहुत सारी चीज़ें मिली, मिलती हैं हमें। They are honey, wax, gum, oil, herbs, lac, dye, ये सारी चीज़ें भी हमें वो देते हैं। Think of the paper mills, paper mills के बारे में सोचिए। Can they produce paper without getting wood from the forest? क्या बिना पेपर के वो बना पाएंगे? बिना प्लांट के, फॉरेस्ट के बिना क्या पेपर बना पाएंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। The industry of the artificial silk depends on the forest. Artificial silk होता वो भी फॉरेस्ट पे डिपेंड करता है। Forest add to the beauty of a country and provide shelter और टू वाइल्ड। वाइल्ड जानवरों को प्रोवाइड करवाते हैं, देते हैं क्या? शेल्टर देते हैं, ठीक है ना, और देश की एक शान होते हैं। आगे बोला है beauty of a country, animals, wild animals during wars और युद्ध के दौरान they give cover to armies, सेना को प्रोटेक्ट करते हैं। Forest, forest maintain fertility of soil, fertility of soil मतलब ज़मीन के उपजाऊ को बना, उपजाऊता या उपजाऊपन बना रहता है, किससे? फॉरेस्ट के कारण। They are helpful in reducing level of pollution, तो पॉल्यूशन का जो लेवल रिड्यूस होता है वो भी इनके कारण होता है। They are necessary, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को ये ले लेते हैं, ठीक है ना। They are necessary to maintain balance in nature, और नेचर में बैलेंस बनाने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। They are vital for good climate, good climate के लिए वाइटल, वाइटल यानी होता है इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। वाइटल क्या होता है? महत्वपूर्ण, ध्यान रखना। They reduce intensity and frequency of natural disaster. Disaster का मतलब होता है अ, कोई आपदा या बुरी घटना, ठीक है ना। इंटेंसिटी का मतलब होता है कोई रिड्यूस इंटेंसिटी यानी चांस, ठीक है। फ्रीक्वेंसी यानी निरंतरता, ये कम करता है उसको। लाइक ए ड्रॉट, सूखे से बचाता है, फ्लड बाढ़ से बचाता है, स्टॉर्म तूफान से बचाता है, और क्लाइमेट उनसे अच्छा रहता है, ठीक है। इन चीज़ों से हमें बचाते हैं, ठीक है ना। ये ट्रीज़ की क्या है? क्वालिटी है। तो पूरा च-, ये अपना जो पैसेज है किसके बारे में? ट्रीज़ के बारे में, ठीक है, फॉरेस्ट के बारे में। अब देखिए question, how are forest useful for wild animals? Wild animals के लिए कैसे यूजफुल है? तो देखिए forest add to the beauty of the country, provide, ये रहा प्रोवाइड शेल्टर टू एनिमल, तो लिखेंगे फॉरेस्ट प्रोवाइड, यहाँ फॉरेस्ट लिख देंगे, provide shelter to animal, wild animals, ठीक है, वाइल्ड और एनिमल्स इधर रहा, ठीक है ना। अगला देखिए question, What do forest prevent, forest है ना वो किस चीज़ को प्रिवेंट करते हैं, किस चीज़ से हमें बचाते हैं, तो यहाँ ऊपर पढ़ा था, ठीक है ना, फॉरेस्ट प्रिवेंट फ्लड्स, ठीक है ना, फ्लड से हमें बचाते हैं, ठीक है, नहीं तो ये चीज़ें सारी आप लिख सकते हैं, ठीक है ना। अगला है name any five products that we get from the forest, forest से मिलने वाली पाँच चीज़ों के नाम बताने हैं। तो देखिए they are कौन कौन सी, honey, wax, gum, oil, herb, lac, dye, ठीक है ना, ये आंसर लिख देंगे। अगला देखिए find word from the passage which means, which means का मतलब सिनोनिम, मतलब सेम मीनिंग वाला ढूंढना है। प्रोवाइड, प्रोवाइड यानी कोई चीज़ होता है देना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर देने के लिए और कौन सा आता है हमारे लिए, प्रोड्यूस लिख सकते हैं हम वर्ड, ठीक है ना, प्रोड्यूस बहुत जगह है, प्रोड्यूस यानी प्रदान करना, देना, ठीक है ना, प्रोड्यूस लिख सकते हैं, प्रोडक्ट तो उत्पाद होता है, ठीक है। और इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट का आप लिख सकते हैं वाइटल, है ना, वाइटल, इम्पोर्टेंट यानी वाइटल, ठीक है, ये हो जाएगा। अगला देखिए आपसे अपोजिट वर्ड पूछे गए हैं, ठीक है ना, अपोजिट किसके, एक पेट, पेट का आप जानते हैं, हमने अभी पढ़ा क्या, वाइल्ड, ठीक है ना, W I L D, wild animals, ठीक है ना, तो वाइल्ड हो जाएगा पेट का। इंक्रीज, इंक्रीज का क्या होगा, इनको हटा के यहाँ लगा देंगे डिक्रीज, ठीक है ना, डिक्रीज लगा देंगे, ठीक है, डिक्रीज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, who does the term green gold symbolise, ये जो ग्रीन गोल्ड है ना ये किसके लिए यूज हुआ है, तो ये हो गया किसके लिए, फॉरेस्ट के लिए, ठीक है ना, फॉरेस्ट के लिए, ठीक है ना। अगला देखिए, ये अपना सेकंड पैसेज यहाँ कंप्लीट हुआ, ठीक है। इसके बाद सेक्शन बी रहेगा, एग्जाम में बिल्कुल ऐसा ही मिलेगा आपको सेक्शन बी, जिसके अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको तैयार कर लीजिएगा, ठीक है ना। इसके बाद में ये एक्स्ट्रा क्लास आपके साइंस और मैथ्स के लिए, ये ईमेल बार बार पूछा जाता है, बार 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 पूछे जाते हैं ईमेल और यही लेटर, ठीक है ना। तो इसको तैयार कर लीजिएगा। ये अभी ईमेल और लेटर सारे जितने भी इंपॉर्टेंट है सबको इस चैनल, सब आपको इस चैनल पे मिल जाएँगे। उसके बाद में आपको एडवांटेज ऑफ मॉर्निंग वॉक याद कर लेना अच्छे से, या फिर इसके, अ, दूसरा डिबेट जो सिक्सटी टू एटी वर्ड्स में देना होता है आपको, TV viewing is harmful for children, इस पे कर लेना, इन दोनों में से कोई एक करना है, ठीक है। और उसके बाद में आपको डायलॉग राइटिंग करनी है। डायलॉग राइटिंग मतलब, अ, दो लोगों के बीच में बातचीत, नहीं तो आप स्टोरी लिख सकते हैं उसके, अ, ऑप्शन में, ठीक है ना। वुड कटर वाली स्टोरी है, ठीक है ना, बहुत ईजी स्टोरी है, ठीक है। अब आएगा सेक्शन सी इसके बारे में, जो आपके ग्रामर का रहेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है ना। ग्रामर के बहुत सारे क्वेश्चन अपलोड हैं, टॉपिक टेंसेज अपलोड है, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखिएगा ताकि आपकी तैयारी शानदार हो जाए। अब देखिए क्या पूछा है, The sun dash in the west, sun है वो वेस्ट में सेट, सेट यानी अस्त हो जाता है। तो बताइए ये तो हमेशा का काम है ना उसका, मतलब प्रेजेंट सिंपल टेंस है, तो द सन सिंगुलर है तो यहाँ आ जाएगा S E T S sets, ठीक है ना, एकदम करेक्ट हो जाएगा सेट्स। वर्ब में एस लगने पे वो क्या सिंगुलर बनती है, तो द सन सूर्य एक ही है अपना, ठीक है, तो सेट्स हो जाएगा। अगला देखिए, Columbus dash America more than 400 year ago. जब भी एगो वर्ड देखे सिंपल पास्ट, इन वर्ब की सेकंड फॉर्म भर दो, तो ये डिस्कवर है ना, ई डी लगा दो, डिस्कवर्ड, क्या हो जाएगा, डिस्कवर्ड, करेक्ट आंसर। अगला देखिए, we dash meet the teacher next week, यानी अगले वीक हम उनसे मिलेंगे, ठीक है, तो वी विल, ठीक है, वी विल मीट, ठीक है ना, फ्यूचर सिंपल टेंस। अगला देखिए, आई ऑलवेज, ऑलवेज आ गया, प्रेजेंट सिंपल टेंस है, आई है, आई प्लूरल है, तो T A K E I take, बस खत्म। अगला देखिए, द ट्रेन हैड लेफ्ट, ध्यान रखिए बिफोर और आफ्टर का नियम याद रखिएगा, A F T E R, after में क्या याद रखना, आफ्टर के बाद में आती है हैड वी थ्री और पहले आता है वर्ब की सेकंड फॉर्म। बिफोर में जस्ट इसका उल्टा, बिफोर में क्या करते हैं, बिफोर में ध्यान रखिए इससे पहले आता है हैड वी थ्री और बाद में हमेशा भरते हैं सेकंड फॉर्म, ठीक है ना। तो अब इसमें देखिए, इसमें लिखा हुआ क्या है, यहाँ लिखा हुआ है बिफोर, तो इससे पहले हैड थर्ड फॉर्म पड़ा है, हैड लेफ्ट पड़ा है, तो इसके बाद यहाँ सेकंड फॉर्म आएगी, तो रीच की क्या हो जाएगी, रीच्ड, ठीक है ना, रीच्ड, ठीक है, द स्टेशन. अगला देखते हैं क्वेश्चन, ये क्वेश्चन इस बार नए ऐड किए गए, ये टॉपिक नया ऐड किया गया, तो इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको खूब सारे क्वेश्चन मिलेंगे जो हूबहू आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स, और आपको पता करना इन दोनों में से ऑप्शन में से कौन सा ये रिलेटिव प्रोनाउन, ठीक है, प्रॉपर फॉर्म भरनी है आपको वर्ब की, ठीक है। अब देखिए क्या बोला गया क्वेश्चन कि the house dash I live in was built in the twenty nineties. तो यहाँ पे द हाउस, हाउस क्या है, नॉन लिविंग थिंग है, नॉन लिविंग थिंग के लिए हमेशा विच यूज करते हैं, हु नहीं आता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। कुछ पॉइंट्स यहाँ दिमाग में रखिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। द हाउस विच, ठीक है ना, विच हो गया इसमें, ठीक है। अगला देखिए, the man dash father is a professor forgot his umbrella. वो आदमी जिसके पिताजी क्या है, प्रोफेसर है, वो क्या अम्ब्रेला भूल गया। तो विच अभी बात की निर्जीव चीज़ों के लिए आई आता है, ठीक है ना। यहाँ पे मैन, मैन तो क्या लिविंग थिंग है, जीवित है, तो इसके लिए हुज, ठीक है ना। द मैन हुज फादर, वो आदमी जिसके पिताजी प्रोफेसर हैं, वो अपना क्या भूल गया, अम्ब्रेला भूल गया, ठीक है ना। अगला देखिए, I met her last year, she came to my house, ठीक है ना। देखिए मैं उससे लास्ट ईयर मिला जब वो मेरे घर पे आई, तो व्हेन आएगा यहाँ। जब भी टाइम की बात हो तो हमेशा व्हेन, और जब आ, कोई भी प्लेस की बात हो तो हमेशा क्या, P L S C place, यानी जगह की बात हो तो हमेशा आता है वेयर, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। अब देखिएगा आपके लिए प्रपोजिशन, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा आई हैव डैश फ्रेंड, देखिए फ्रेंड सिंगुलर है, इसका मतलब सम आ नहीं सकता क्योंकि सम क्या है, प्लूरल होता है, ठीक है ना, और अनकाउंटेबल के लिए भी आता है, काउंटेबल के लिए भी आता है, तो इसमें क्या होगा, no, I have no friend, ठीक है ना, तो इसमें नो हो जाएगा करेक्ट। अगला देखिए, dash money is better than none, मतलब बेटर देन नन, कुछ नहीं होने से कुछ होना अच्छा है, है ना, यही बोला ना। तो लिटिल का मतलब तो ना के बराबर होता है, तो यहाँ पे अ लिटिल, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, अ लिटिल आ जाएगा। अगला देखिए, have you dash work with me, तो यहाँ पे जब भी क्वेश्चन पूछा जाए तो एनी का यूज करेंगे, सम का यूज नहीं करेंगे, ठीक है। Have you any work with me, ठीक है ना। अगला देखिए, the librarian had issued dash books on grammar he had, तो लाइब्रेरियन के पास जितनी भी बुक, देखो ही हैड मतलब जितनी उतनी पूरी, तो द फ्यू आएगा, ठीक है ना, यहाँ क्या फिल कर देंगे, द फ्यू. अगला देखिए, a man is dash honest man, a man, Aman, Aman है ना, अमन इज डैश, तो ऑनेस्ट, इसको क्या पढ़ते हैं, ऑनेस्ट पढ़ते हैं, ऑनेस्ट। तो ऑनेस्ट में साउंड किसका आ रहा है, ओ का आ रहा है ना, वोवल साउंड आ रहा है, तो एन, ठीक है ना, यहाँ एन आ जाएगा, Aman is an honest man, ठीक है। फिर आपके लिए प्रीपोजिशन के क्वेश्चन आएंगे, वो देखिए, I congratulated her dash her success, तो हम बोलेंगे एट हर सक्सेस, ठीक है ना। There is a park the temple, तो पार्क जो है टेम्पल के फ्रॉम है या बिहाइंड है, तो हम कहेंगे बिहाइंड है, फ्रॉम क्या होता है, बिहाइंड है, ठीक है। ही जम्प्ड द रिवर, तो वो पहले बार था, ये नदी है अपनी, ठीक है, इस नदी में पहले बार था, जंप के अंदर, तो इनटू, ठीक है ना, क्या आएगा इसमें, into. He is not afraid, afraid के साथ आता है ऑफ, अफ्रेड ऑफ डॉग्स, ठीक है ना। अगला है the farmer divided his property dash five sons, पांच बेटों के बीच में बांट रहे हैं तो अमंग फाइव सन्स, ठीक है ना। अगला देखिए क्वेश्चन, इसमें आपके जो आपकी बुक, अब है ना, अभी आपने दो अनसीन पैसेज देखे थे, अब आप दो है ना सीन पैसेज देखोगे। सीन कहने का मतलब एक तो अपने बुक से होगा और एक होगा अपने पोइम से, ठीक है ना। तो ये कौन सा अब्दुल कलाम वाला चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ रखा है इसको, ठीक है ना। मैं इसके सीधे आंसर की बात करता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि ये अपने बुक में है। In what type of family was Kalam born, किस प्रकार के परिवार में कलाम का जन्म हुआ था, तो आप कहोगे ही वॉज बोर्न, यहाँ जहाँ आई लिखा हुआ है ना, आई अब्दुल कलाम के लिए आया, हम बोलेंगे he was born in middle class Tamil family, ठीक है, यहाँ तक बस।
अगला है when was Kalam's ancestral house built, उनका एंसेस्ट्रल हाउस कब बना था? तो यहाँ पे डेट आई होगी कहीं, डेट मतलब वो सेंचुरी का नाम इसमें आया होगा, ठीक है ना, इन नाइनटीन सेंचुरी जैसा कि मुझे याद है, ठीक है ना। तो यहाँ पे वो होगा ना, वो अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो या तो इसको आप पूरा पढ़ लीजिए, नहीं तो आपको आंसर इसमें मिल जाएगा, ये मिल गया, ठीक है ना। Which was built in the middle of nineteen century, ठीक है ना, ये हो जाएगा आंसर इसका। नेक्स्ट देखिए, what were the qualities of Kalam's father, Kalam के पिताजी की क्या क्वालिटी थी? तो उनके क्वालिटी क्या थी? एक तो वो he possessed great innate wisdom and true generosity of spirit, ठीक है ना, उनके पिताजी की एक क्वालिटी थी, ठीक है ना। उनके पास हालांकि फॉर्मल एजुकेशन ज़्यादा नहीं थी, लेकिन फिर भी उनके इननेट विजडम उनकी थी। जो इननेट का मतलब क्या होता है, जो पैतृक मतलब जन्मजात है, मिलती आ रही है, पिताजी में थी फिर बच्चों में होती है, उनके बच्चों में आगे होती है, वैसी वाली, है ना। फिर पूछा हमसे how was Kalam's mother mother a social lady, social lady किस प्रकार से थी? तो वो क्या शाम को खाना खाते थे, तो यहाँ पे पढ़ा है मदर एक तो आइडियल हेल्पमेट थी, ठीक है, पिताजी हेल्पमेट थे मदर के, और she fed, उनकी जो माता थी fed every day certain certain number of outsider, ठीक है ना, उनको खाना खिलाती थी with us than all the members of own family put together, हमारे घर में जितने लोग थे उनसे ज़्यादा को खाना खिला देती थी। इस प्रकार से वो एक सोशल लेडी थी, ठीक है। I would say to whom does I refer to here, ये आई यहाँ पे किसके लिए आया? तो आई यहाँ आया है अब्दुल कलाम के लिए, ठीक है ना, क्योंकि ये पैसेज पूरा उनके बारे में है, उनके द्वारा लिखा गया है, ठीक है, फायर ऑफ विंग्स उनकी बुक है उनसे, ठीक है ना। अगला है find the word from the passage which means, मतलब आपको इनबोर्न, इनबोर्न यानी जन्मजात, जो जन्म से मिलती है चीज़, तो उसके लिए अभी एक हमने वर्ड पढ़ा था इननेट, है ना, यहाँ कहीं पढ़ा था इननेट, ये पढ़ा, ठीक है ना, इननेट, इननेट, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, a place surrounded by water, एक ऐसी जगह जो पानी से घिरी हुई होती है उसको हम कहते हैं आइलैंड। क्या कहते हैं? आइलैंड। तो आइलैंड भी यहाँ कहीं मिल जाएगा, ठीक है ना, आप ढूंढ सकते हैं इसमें, ठीक है ना, आइलैंड। अच्छा, ऊपर वाली लाइन में पढ़ा था ना हमने अभी आइलैंड, ये पढ़ा, ठीक है ना, आइलैंड, ठीक है, इसको आइलैंड पढ़ते हैं, ठीक है, आइसलैंड नहीं बोलते ना। अपोजिट वर्ड ढूंढना है, ठीक है, किसका? डिस्कम्फर्ट, अगली, तो डिस्कम्फर्ट का तो हो जाएगा कंफर्ट, अगले का हो जाएगा ब्यूटीफुल, क्या हो जाएगा? ब्यूटीफुल, ठीक है, ब्यूटीफुल वर्ड इसमें आपको मिल जाएगा। फिर आपके बुक के क्वेश्चन आंसर आ जाते हैं, फिर आपके पोएम से पूछे जाएंगे आपसे क्वेश्चन, और इस प्रकार से आपके क्वेश्चन ये हैं। तो इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे और आप बस तैयारी करते रहिए। कुछ डाउट होते हैं तो आप ज़रूर पूछिएगा, ठीक है ना, आ, समय मिलते ही उनका आंसर दिया जाएगा। और कुछ बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि ग्रामर के जो टॉपिक है और जो अपने इंपॉर्टेंट लेटर, ईमेल, एप्लीकेशन, कौन से डायलॉग कौन से, तो वो भी आपको जल्दी मिल जाएंगे सारे, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।